देश के प्रतिष्टित ग्रूप्स में से एक अदानी ग्रूप और अमेरिकी रिसर्च कंपनी हिंडनबर्ग के बीच में बहस है जो खत्म होने का दाम नहीं दे रही 24 जनवरी को हिंडनबर्ग की रिपॉर्ट में दावा किया गया था कि अधानी ग्रूप दशकों से खुलंग खुला शेर्स में धोका धड़ी कर रहा है जिससे अधानी ग्रूप को 48,000 करोड का नुपसान उठाना पड़ा हाला कि हिंडनबर्ग रिपॉर्ट की रिपॉर्ट पर अधानी ग्रूप ने 413 पेज का जवाब भेजा है जिस पर 30 जनवरी को हिंडनबर्ग कंपनी का रिस्पॉंस भी आ गया आगे बढ़े उससे पहले बता दें बिस्तक पर एक फरवरी से बजट कवरेज में जुड़ी है क्या मौझूदा इलेक्ट्रिक वीकल लोन योजना को 31 मार्च से आगे बढ़ाया जाएगा आप उपनी राय हाँ ये नामे दर्श करवा सकते हैं प्रोबो पर जो हमारे ओपीनियन पार्टनर है लिख डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में आगे बढ़े तो बता दें कि हिंडनबर्ग रिसर्च ने अपने जवाब में कहा हम मानते हैं कि भारत एक vibrant democracy है और एक super power के तौर पर उभर रहा है हम साथ ही ये भी मानते हैं कि अदानी ग्रूप भारत के भविश्य के साथ खिलवार कर रहा है ये group राश्रवात की आरड में देश को लूट रहा है हमारा मानना है कि fraud चाहे जो भी करे वो fraud होता है आप इसे देश पर हमला बता कर सत से बच नहीं सकते यही नहीं अमेरिकी फ़र्म ने तो यह भी कह दिया कि उसने रिपॉर्ट में अधानी गूर्प से 88 सवाल पूछे थे जिस में 66 सवालों का जवाब उसने दिया ही नहीं विनोद अडानी विदेशी शेल कंपनियों के साथ अर्बो डॉलर की डीलिंग है विनोद अडानी की विदेश में 38 कंपनिया है उनकी मौरिशिस के अलावा UAE, साइफ्रस, सिंगपोर और कई करभिया ही कंट्रीज में कंपनिया है इन में अडानी ग्रॉप के शेरों और अकाउंटिंग पर सवाल उटते हैं हलाग इसके जवाब में अडानी ग्रॉप ने कहा था कि विनोद अडानी उसकी किसी भी कंपनी से नहीं जुड़े हैं और इन ट्रांसक्शन से कोई गड़बड़ी नहीं हुई है बताते हैं कि अडानी ग्रॉप ने हिंडनबर्ग की रिपॉर्ट आने के बाद हुए नुकसान पर कंपनी के खिलाफ लीगल एक्शन लेने की भी बात कही थी इसके साथ ही 29 जनवरी को ग्रॉप की तरफ से बयान जारी किया गया था ग्रॉप ने हिंडनबर्ग की आरोपो पर 413 पेज का जवाब दिया था जैसे हमने आपको पहले ही बताया और इस रिपॉर्ट को भारत पर हमला करार दिया था ग्रॉप ने काया था कि 24 जनवरी को हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपॉर्ट को पढ़कर हैरान और परिशान है यह रिपॉर्ट जूट के लाव और कुछ नहीं है इसमें खास उद्देश्च के लिए ग्रॉप को बदनाव करने के लिए निराधार आरोप लगाए गए है बतादें की पिछले हपते अमेरिकी फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च ने अपनी रिपॉर्ट में अधानी ग्रॉप से 88 सवाल पूछे थे हिंडनबर्ग में अधानी ग्रॉप की कंपनियों को ओवर वैल्यूड बताय था जिसके बाद अधानी ग्रॉप के शेर्स में भारी गिरावट दर्च की गई थी हलांकि अधानी ग्रॉप ने अपने जवाब में कहा है कि क्योंकि समू का एक IPO लॉंच होने वाला है जो कि देश को सबसे बड़ा IPO होने वाला है इससे पहले ठीक ऐसी रिपॉर्ट जारी कर हिंडनबर्ग ने अपनी बदनियत का सबूत दे दिया है बता दे कि हिंडनबर्ग रिसार्च एक वित्तिय शोध करने वाली अमेरिका की कंपनी है जो इक्विटी, क्रेडिट और डेरिवेटिव मार्केट के आक्रों का विशलेशन करती है इसे 2017 में नाथन एंडिसर ने बनाया था जिसका काम है कॉर्परेट जगट की गतिविधियों के बारे में खुलासा करना कंपनी ये बता करती है कि क्या शेर मार्केट में कहीं गलत तरीके से पैसों की हेरा फेरी तो नहीं हो रही है क्या कोई कंपनी अकाउंट मिसमैनेजमेंट करके खुद को कोई बड़ा तो नहीं दिखा रही है क्या कंपनी अपने फाइदे के लिए शेर मार्केट में गलत तरह से दूसरी कंपनियों के शेरों को बेट लगाकर रुकसान तो नहीं पहुचा रही है हाला कि अदानी ग्रूप समू कोई पहला नहीं है जिस पर अमेरिकी फिर्म ने रिपॉर्ट जारी कियो इसे पहले अमेरिका कैनडा चीन की करीवन 18 कंपनियों को लेकर भी अलग अलग तरह की रिपॉर्ट को प्रकाशित किया गया है जिसके बाद काफी घमासान मचा जादतर कंपनिया अमेरिका की ही थी लेकिन अब भारत की अदानी ग्रूप को लेकर जिस तरीके से ये रिपॉर्ट आई है उसने वाकई में अदानी ग्रूप के बीच में खलवली मचाकर रख दी है आपका इस रिपॉर्ट को लेकर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स पट जरूब बताएं.